आज मैं आप लोगों को बताऊगी नागिन सेरियल में वेर सिंखानिया का किरदान निभाने वाले अक्टर की लाइफस्टाइल के बारे में अगर आप उनके फैन है तो इस वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा उनका रियल नेम है शड़त मलूचा उनका निकनेम है शड़त 9 जनुरी 1983 में उनका जनम हुआ था उनका जुडाई साइन है कैफ्रिकॉन साल 2020 में उनका रियल एच है 37 उन्होंने कुलकाता की सेंट जेवेर कॉलेज से विकॉम की दिले कम्पीट की है बच्पन से ही शरत को मॉडलिंग करने का बहुत ही शौक था 20 साल की उमर में उन्होंने कुलकाता की फेस आफ दी येर कम्पेडिशन जीत लिया था प्रोफेशन की बात करें तो वो एक आक्टर और मॉडल है साल 2004 में उन्होंने इंडिया की बेस सिने स्टार्स की खोच के साथ ही अपनी केरियर की शुडवात की थी इसके बाद साल 2006 में उन्होंने बनू में तेरी दुलहन की साथ ही टेलिविशन इंडिस्ट्री में अपना डिब्यूट दिया था जहां पर उन्होंने सागर का किर्दा निभाया था इसके आठ साल बाद यानि साल 2014 में उन्ही टीवी सीरियल भारत के विर पित्र महारान अतताप में देखनी को मिला इसके बाद शरद को टीवी सीरियल कसम तेरी प्यार की में देखनी को मिला जहां पर रिशी और तनुका केमिस्ट्री दर्शकों को बहुत ही पसंद आया था इसके बाद शरद को स्तार भारत की सीरियल मस्कान में देखनी को मिला था जहां पर उन्होंने रौनक का किरदा निभाया था अभी शरद नागिन के सेजन फाइप में वे सिंखानी का किरदा निभा रही है जहां पर शरद और सूर्वी की के में दश्यकों को बहुत ही पसंदा रहा है टीवी सीरियल के लावा उन्होंने फ्रॉम सिड़नी विद लव फिल्म के साथ बॉलिट में अपना डिब्यूट दिया था अबॉर्स की बात करें तो बन में तेरी दिल्हन और कसन तेरी प्यार की सीरियल में उनकी परफॉमस को देखकर उन्हें बहुत सार अबॉर्स दिया गया है चलिए आप लोगों को दिखाते हैं शरद की फैमिली की कुछ तस्वीर है शरद की एक्स गल्फरेंड है दिव्यांका प्रिपाथी जिनके साथ उनकी मुलाकात हुई थी एक टैलेट हंड शोक के दोरान इसके बाद दोनों और भी नस्दिक आगे जब बन में तेरी दुल्हन की शूटिंग साथ हुई दोनोंने नौ साल तक एक दूस्चे को डेट किया और जब शादे के बात आई तो तब शरद ने इस रिष्टे को ही तोड़ दिया इसके बाद उन्होंने स्प्लिट स्विला की कंटेस्टेंट को जब विष्ट को डेट करना शुरू किया लेकिन ये रिष्टा भी कुछ जादा दिन तिक नहीं पाया पुजा ने ये भी बताया कि शरद उन्हें बहुत बार प्रुका दे चुके है आखेकार साल 2019 में शरद ने अपनी ममी पापा की पसंद की गए लर्की से शादी के ली जिनका नाम है रिष्शी भाटिया जो प्रफिशनली मुंबई की एक पैशन डिजाइनर है सालरी के बात करें तो शरद पार अपिसोड के लिए एट लाग रुपए लेते है उनका ने टोर थी फॉटी एट करोर उनके पास ब्लू कलर की एक मर्सरी बेंच कारिये जिसका खीमा थी 86 लाग इस वीडियो में आप देख सकते हैं उनकी घर की इंटेरियर डिजाइन अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और अगली वीडियो में आप किसका लाइफस्टाइल देखना चाहते हैं कमेंट करके हमें जरूर बताइए थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो टेलिविशन दुन्या की छोटी बड़ी न्यूस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कॉमेंट लाइक जरूर करना फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में